सो, अभी आपने जो स्टार्टिंग के प्रीव्यू में देखा गाइस, आज मैं आप लोग को इस वाले स्टेटस का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं। तो गाइस अगर आप भी कुछ इस टाइप का स्टेटस video बनाना चाहते हैं तो उस video में एंड तक के बने रहना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो ये वाला स्टेटस क्रिएट करने के लिए हम सिंपली alight motion app का यूज़ करने वाले हैं। अगर आप लोगों के पास alight motion नहीं है तो आप हमारे Telegram channel पर जाकर के या तो फिर आप हमारे वेबसाइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप लोग को alight motion में दो Preset इंपोर्ट करना है। देखिए यहाँ पे एक बुकमार्क Preset और एक Shake effect Preset. तो इन दोनों को इंपोर्ट करने के लिए आप लोग को गूगल में या तो फिर क्रोम ब्राउजर में जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आप लोग को SB Tech Y T search करना है। सर्च करने के बाद इस फर्स्ट वाले वेबसाइट पे जाना, वहाँ पे आप लोग को जो दोनों Preset है वो मिल जाएगा, तो वहाँ से इसको इंपोर्ट कर लेना है। और अगर आप लोग को Preset इंपोर्ट करने में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाना, वहाँ पे आप लोग एक video का लिंक मिलेगा कि material डाउनलोड कैसे करें, वो video देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा। एंड यहाँ पे Preset इंपोर्ट कर लेने के बाद आप लोग को alight motion open कर लेना। और गाइस अगर आप लोग को एडिटिंग में और भी कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप मुझे Instagram पर DM करना, मैं वहाँ पे आप लोग का रिप्लाई जरूर से करूंगा। अब alight motion में आने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोग जो बुकमार्क Preset इंपोर्ट किए रहोगे इसको ओपन करना है, ठीक है। एंड ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप लोग को स्टार्टिंग में कुछ फोटोज को ऐड करना है एंड यहाँ पे जब आगे आओगे तो आप लोगों को कुछ लेयर वगैरह देखने को मिलेगा, तो इन लेयर्स में आप लोग को अपने फोटोज को रिप्लेस करना है। तो, तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे स्टार्टिंग पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है एंड मीडिया में आने के बाद जिस फोटो को आप यहाँ पे स्टार्टिंग में लगाना चाहते हैं वो फोटो आप लोग को इस तरीके से सेलेक्ट करना है। एंड ये करने के बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप करके फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप कर देना है। ये करने के बाद अगर आप इस फोटो को जूम वगैरह करना चाहते हो, स्लाइड वगैरह करना चाहते हो, तो यहाँ पे आप लोग को मूव एंड ट्रांसफॉर्म के ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पे इसको आप स्लाइड कर सकते हो और जूम करना चाहते हो गाइस यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन पे आना है, यहाँ से आप इसको जूम कर सकते हो। ये करने के बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना है, फोटो पे टैप करके ही रखना। एंड यहाँ पे आगे आओगे तो आप लोग को यहाँ पे एक बुक मार्क देखने को मिलेगा, ठीक है, रेड कलर का। तो यहाँ पे आना है आप लोग को, इसके लिए जस्ट इस वाले एरो के ऑप्शन पे टैप करना है, यहाँ पे आ जाएगा। अब इस वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जो फोटो है कुछ यहाँ तक के आ जाएगा। अब ये कर लेने के बाद आप लोग को बुकमार्क पे ही रहना है, तो एरो के ऑप्शन पे टैप करना, प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना है, कोई सा भी दूसरा फोटो लेना। यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन एरिया के ऑप्शन पे टैप करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना तो एरो के ऑप्शन पे टैप करना है और इसका आगे का पार्ट जो है कट कर देना है। तो कट करने के लिए इस वाले ऑप्शन पे एक बार टैप करना है, यहाँ पे कट हो जाता है, ठीक है। फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना है, कोई सा भी दूसरा फोटो लेना, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना तो एरो के ऑप्शन पे टैप करना और आगे का पार्ट इस तरीके से कट कर देना है। फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना है, कोई सा भी दूसरा फोटो फिर से लेना है आप लोग को एंड थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना और आगे का पार्ट कट कर देना है। यहाँ पे एक और फोटो आप लोग को ऐड कर लेना है, यहाँ पे जो डबल बुकमार्क आता है ना यहाँ तक के आप लोग को फोटो ऐड कर लेना। तो इस तरीके से लेना, फिर से थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, नेक्स्ट वाले बुकमार्क पे जाना और आगे का पार्ट कट कर देना है।
अब ये करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको नीचे में देखिए, यहाँ पे नीचे आओगे तो कुछ लेयर वगैरह देखने को मिलेगा। अब इन लेयर्स में आप लोग को अपने फोटोज़ को रिप्लेस करना है। तो फोटो रिप्लेस करने के लिए आप लोग को फर्स्ट वाले पे टैप करना है और कलर एंड फील पे आकर के इस वाले ऑप्शन पे टैप करना है। यहाँ पे गाइस आप लोग को याद रहे उस फोटो को यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिस फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में होगा, ठीक है। अगर आप लोग के फोटो का साइज नाइन इंटू सिक्सटीन में नहीं है तो आप लोग को पहले यहाँ से बैक आ जाना है और बैक आने के बाद यहाँ पे लास्ट पे आना है। यहाँ पे आने के बाद इस प्लस पे टैप करके मीडिया पे आना है। मीडिया में आने के बाद आप लोग को चार फोटो को नाइन इंटू सिक्सटीन के साइज में यहाँ पे सेव करना है, ठीक है। तो मैं कोई सा भी एक फोटो यहाँ पे लेता हूँ इस तरीके से। एंड ये लेने के बाद आप लोग को यहाँ पे थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है। इसको आप जूम वगैरह करना चाहो तो मूव एंड ट्रांसफॉर्म से कर सकते हो। अब ये करने के बाद आप लोग को इस फोटो को सेव करना है। तो सेव करने के लिए यहाँ पे टैप करना, करेंट फेमस पीएनजी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है और एक्सपोर्ट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन आएगा, तो सेव पे आप लोग को टैप कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जो फोटो है सेव हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे फोटोज़ को कन्वर्ट कर रखा है, तो इस तरीके से आप लोग करना है। फिर यहाँ से बैक आकर के इसको डिलीट करना है, फिर से प्लस पे टैप कर मीडिया पे आना, फिर से कोई सा दूसरा फोटो लेना है, थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन करना है, इसको भी आप लोग को सेव कर लेना है। तो सेव करने के लिए यहाँ पे टैप करना, करेंट फेमस पीएनजी के ऑप्शन पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। ये करने के बाद फिर से सेव का ऑप्शन आएगा, तो सेव पे आप लोग को टैप कर देना है, ठीक है। फोटो जो है सेव हो जाता है। तो इस तरीके से आप लोग को चार फोटो को नाइन इंटू सिक्सटीन में सेव कर लेना है। ये करने के बाद गाइस अब आप लोग को इस वाले लेयर पे टैप करना है। तो फर्स्ट वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना और यहाँ पे आप लोग को alight motion के फोल्डर पे आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे ऑल या तो फिर alight motion का फोल्डर मिलेगा, तो किसी भी एक पे आ जाना है आप लोग को। यहाँ पे मैं alight motion का फोल्डर जो है ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आप लोग को वो सभी फोटोज देखने को मिल जाएगा जो आप नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे। तो उस काफ़ी सारे फोटोज़ को मैंने कन्वर्ट कर रखा है, ठीक है। अब कोई सा भी एक फोटो आप लोग को सेलेक्ट करना है इस तरीके से, देन यहाँ पे आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है। देखिए इस तरीके से फोटो यहाँ पे रिप्लेस हो जाता है। अब नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना, फिर से उसी फोटो को सेलेक्ट करना है, देन प्लस पे टैप कर देना है। फिर से नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना, फिर से उसी फोटो को यहाँ पे रिप्लेस कर देना है। देन नेक्स्ट वाले लेयर पे फिर से टैप करके उसी फोटो को फिर से रिप्लेस करना है। और यहाँ पे जो डबल बुकमार्क आता है ना, इसके पहले तक के जितने भी लेयर्स आते हैं सभी में आपको सेम एक ही फोटो को रिप्लेस कर देना है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हो गया। अब ये होने के बाद यहाँ पे जो डबल बुकमार्क आ रहा है, यहाँ से आपको फोटो चेंज करना है, तो कोई सा भी दूसरा फोटो आप जो नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे ना, वो आप लोग को यहाँ पर रिप्लेस करना है। तो इस वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना, देन मैं ये वाला फोटो ले लेता हूँ। फिर यहाँ पे आप लोग को प्लस पे टैप कर देना है, फिर इसी फिर से नेक्स्ट वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फील पे आना, यहाँ पे टैप करना, उसी फोटो को फिर से सेलेक्ट करना और प्लस पे टैप कर देना। तो यहाँ पे गाइस आप लोग को यहाँ पे जो डबल बुकमार्क आता है ना, इसके पहले तक के जितनी भी लेयर्स आते हैं इन सभी में आप लोग को सेम इसी फोटो को इस तरीके से आप लोग को रिप्लेस करते आना है। तो यहाँ पे मैं इसको रिप्लेस कर लूँगा।
अब ये हो जाने के बाद फिर से यहाँ पे डबल बुक मार्क आता है, तो यहाँ से आपको फोटो चेंज करना है, तो इस पर टैप करना और कोई सा भी दूसरा फोटो आप जो नाइन इंटू सिक्सटीन में कन्वर्ट किए रहोगे वो सेलेक्ट करना है, देन प्लस पे टैप कर देना है। अब इसको यहाँ पे जो डबल बुक मार्क आता है इसके पहले तक के जितनी भी लेयर्स आते हैं सभी में आप लोग को इसी फोटो को रिप्लेस करते आना है, ठीक है। तो इसको आप कंप्लीट कर लेना। यहाँ पे मैं इसको एक एक करके छोड़ के बता रहा हूँ और यहाँ पे लास्ट में दो और लेयर बच जाएगा, तो इन दोनों लेयर में भी कोई सा भी एक ही फोटो रिप्लेस कर देना है। ये करने के बाद इस यहाँ से बैक आना है आप लोग को और बैक आने के बाद यहाँ पे जो आप सेकंड Preset इंपोर्ट किए रहोगे सेक इफेक्ट वाला, इसको आप लोग को ओपन करना है। एंड ओपन करने के बाद इस यहाँ पे सबसे नीचे में एक लेयर देखने को मिलेगा, इस पे आप लोग को टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप करके कॉपी इफेक्ट कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ से आप लोग को बैक आकर के बुकमार्क Preset फिर से ओपन करना है और जो आप स्टार्टिंग में फोटो लगा रहोगे ना उस पर आप लोग को टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप करके पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ से बैक आकर के फिर फिर से सेक इफेक्ट ओपन करना है और यहाँ पे इस वाले ऊपर वाले लेयर पे टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर कॉपी इफेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ से बैक आकर के बुकमार्क Preset फिर से ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको सेकंड वाले फोटो पे टैप करना है, ठीक है। सेकंड पे टैप करना है, इफेक्ट पे आना, थ्री डॉट पे टैप कर पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे आपको चार फोटो में गाइस कंटिन्यू इस वाले लेयर को मतलब इस वाले इफेक्ट को पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो सेकंड वाले पे भी टैप करके इस तरीके से पेस्ट करना है, थर्ड वाले पे भी इसी को पेस्ट कर देना है, ठीक है। एंड फोर्थ लेयर में भी आप लोग को इस तरीके से पेस्ट कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे हमने लगा रखा है, ठीक है। यहाँ पे जो लेयर वगैरह सभी में लगा हुआ है। इसके बाद गाइस यहाँ से आप लोग को बैक आकर के फिर से सेक इफेक्ट ओपन करना है और अगर आप अपने video में एच डी आर इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो आप लोग को इन दो लेयर को कॉपी करना होगा। तो कॉपी करने के लिए किसी भी एक पे यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना, सेकंड को भी सिलेक्ट करना है। ये करने के बाद यहाँ पे टैप करके कॉपी टू लेयर करना है। फिर यहाँ से बैक आकर के बुकमार्क Preset ओपन करना है। ये ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पे टैप करना और पेस्ट टू लेयर कर देना है। पेस्ट करने के बाद अगर ये फुल स्क्रीन में नहीं होगा तो आप लोग को इस पर टैप करके थ्री डॉट पे टैप कर फिल कंपोजिशन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे फुल स्क्रीन में हो जाएगा। अब दोनों को आप लोग को फिर से सेलेक्ट करना है, यहाँ पे लास्ट पे आना, लास्ट पे आने के बाद इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। ये करने के बाद यहाँ पे जो एच डी आर इफेक्ट है वो भी लग जाता है। अब ये हो जाने के बाद जिस आप लोग का video जो है पूरा कंप्लीट बन करके रेडी हो जाता है। और अगर video पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को subscribe करना और बेल आइकन को ही प्रेस कर लेना एंड कमेंट करके जरूर बताना कि video कैसी लगी। अब आप लोग को सिंपली इसको एक्सपोर्ट करना है तो इस वाले ऑप्शन पे टैप करना और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना है। आप लोग का video जो है गैलरी में सेव हो जाता है। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट video पे।